नमस्कार लोकल खबर में आपका स्वागत है मैं हूं सुभाज शेखर इस समय मैं मौजूध हूँ गांधी वाटिका में जो राची के मुराबाधी मैदान में है आज गांधी जी के पुने तिति के मौके पर यहां काफी सारे संगठन की लोग हैं वो सरधांजली देने के लि जिसमें लिखा हुआ है मोधी सरकार के 10 बड़े जूट इस पुस्तिका में क्या कुछ है क्या 10 बड़े जूट है यही सब बात करेंगे हमारे साथ हैं समीर दास जी यह बताएंगे कि इस पुस्तिका में क्या खास बात है क्या 10 बड़े जूट मोधी सरकार के आप बताने जा रहें संशेप में बताएंगे दसों जूट किसी के भी साथ भेदवाव नहीं करता है हाँ पड़ोसी के उत्पिड़न की वज़े से कोई शरण मांगे तो उसे मदद करना है हमारी संस्कृती है इसका किसी भारतिय नागरिक से कुछ लेना देना ही नहीं है यह कहा जा रहा है मगर यह विभेद के दृष्टी कौन से सीए बनाया गया है वास्टेक्ता यह है कि इसमें सब को शरण नहीं दिया जा रहा है यह धर्म के आधारित है इसलिए हमारे समविदान के विरोध में है जूट बात है ठीक मंद्री ने 22 दिसंबर को अपने बाशन में कहा कि कॉंग्रेस सीपी आम पहले बंगलादेश के अलपा संख्यक समुदाय के लोगों को नागरिकता देने की मांग करती थी लेकिन इस मामले में पल्टी मार गई है इस सिलसिले में उनके तरफ से 2012 में बीस्वी कॉंग्रेस के प्रस्तावार पार्टी के तत्कालेनिक महासाचीत प्रकाश करात के एक पत्र को भी उद्ग्रिक्या है यह असाम के मामले में कहा गया है असाम एक अधियासिक है वह बंगलादेश के समय में जो बंगलादेश बना था उस समय जो वहां से लोग आए वे थे उसके के माम के लिए लागू करना NOR को परन्तु यह जूट बात है इसको पूरे देश के लागू करने के लिए सब लोग राजी हो गये है ऐसा नहीं यह का जूट मेंगल तीन चुछ लेना देना नहीं है यह तो बिल्कुल दो अलग अलगा चीजह एं जिपक्ष जूटे आं उन NPR से फिर जो है वो NRC बनेगा और CA जो है वो लोगों को सिर्फ नागरिकता देने के लिए है इसका धर्म से कुछ इसका कुछ समविदान से लेना देना नहीं यह अलग से नियम कानून बन रहा है यह तीनों बातों जूट है उन्होंने खुद एड्मिट किया कि NPR के बाद ज कि मैं भारत की 130 करोण नागरिकों को बताना चाहता हूं कि 2014 में मेरी सरकार के सत्तक आने के बाद से किसी भी इस्तर पर NRC की कोई चर्चाई यह नहीं हुए यह इतना बड़ा जूट है महाराष्ट्रों में इतना बड़ा जमीन लिया गया और वहां NRC का कैम्प बनने के कार चलू हो गया नहीं तो वहां भी जमीन की तलाश होके सेटल हो रहा था इस तरह से तमाम जगों पर जो है बोला जा रहा है कि आपको कैम डिटेंशन कैम बनाना है और यह करते हैं कि इनर्सी हमको नहीं की चर्चा नहीं हुई यह बहुत बड़ा जूटे फरेभ हैं हमारे द अनुन रूप दिया ही नहीं गया है ग्रे राजमंत्री से किशन रेडी ने कहा अब तक देश वापी अनर्सी को अधिसुझित नहीं किया गया है और किसी को डरने की विजरूत नहीं है रिखंड में चुनाग के समय में यहां पर जिता अडवार प्रधान मंद्रिया है और अमिद्शा खुद आ इखेंगे पर नंके की चोट पर बोलंगे यह कि हर जगर में पूरे देश नीनर्सी लागो होगा it एक तरफ यह बोलते हैं और प्रफित्र बोलते हैं कि नहीं होगा ति कितना फरेब कि जेगा आपका राश्ट्रवाद चल रहा है जनता को बरगला रहा है आप छटा एडार सी प्रक्रिया तो शुरूई नहीं हुई इसके लिए को अधुसुचना जारी नहीं हुई इनर्सी अगर शुरूई नहीं हुई तो इतने लोगों का अपनी डेटेंशन कैम्प में क्यों डाला और उससे फिर आप कोर्ट से जब आपको चाबुक पड़ा ताब आप उसमें से छाट के निकाल रहे हैं फिर भी नहीं कर पा रहे हैं इतना उल्जा के रख दिया है कि देश की जनता को परशान करके छोड़ को दिया है और आप कहते हैं कि इसकी कोई अदूस्च नहीं जारी नहीं कितना जुट बोलिएगा गोली मार दीजेगा उसके बाद बोलिएगा कि आदमी को तो हम चुआ ही नहीं हमने तो उस तरह से बोलने का हुआ सात्वा जूट है अमित शाह का दावा है कि इन पी और इनर्सी से कुछ लेना देना नहीं है यह दावा अत्रिक्त सवालों के साथ इन पी आर को अधतन बनाने के लिए केंद्री मंडल के निर्णों की प्रश्ट भूमियों किया गया केंद्री सूचना वह प्रशाण मंत्र प्रशाद जावकर ने कहा कि राश्ट्री आबादी रेइस्टर सिर्फ जन्गरणा के मकसद के लिए इसका इनर्सी नागरीता से कुछ लेना देना नहीं है फिर विपक्षिकों कह रहा है कि इसके भार्तियों के नागरीता को असर पड़ेगा अब देख लीजिए जावड सिमें जाएगा और यह कहते हैं कि इसमें कोई रिष्टा नहीं है तो आपके मंत्री मंडल के लोग ही जो हैं ब्रह्म में डाल रहे हैं दो तरह का तीन तरह का बात कह रहे हैं मोदी जी अलान कर रहे हैं कि इनर्सी है यह नहीं यहाँ पर और वह आप अमिद सापूरा क्रोन डर्के तो अप इनत्याव पहुंच गहें डिटेंशन कैम्प में रे डाल दी हैं आप सैनिक लोगों को जो है जिसको की मेडल मिल चुका है Aisसे लोगों कondere परिवार्टों को अप jurisdiction दाल दे रहे हैं पिता बहार है और बीटा जो है Gabriel detention Senior अदरमें पिता की मिर्थछी हो चुकिए है बेटी एकलॉती बेटी जो घ्र में घर घर में घूम करके काम करके भाईयों को पड़ा रहे तो उसको delivery सब्सक्राइब करने के लिए या सरकारी नौकरी में भी अब उनकी नौकरी चली आईगी कितना आप सताईएगा डरेगा नहीं तो क्या करेगा अगर डरता नहीं तो उसके खिलाप में खड़ा नहीं होता है आज हिम्मती हैं हमारी देश की जनता जो इस डर को तोड़ करके आगे बढ़ रहा है और इतना लाकों लोग करोडों के संख्या में रोड के उतर करा गया है माताय बहने बात को समझ करके रोड के उपर आ गई है डरा तो सही में कोई नहीं है मगर मुकावला कर रहा है यह तो बात सही है नौवा जूटे के मोधी ने कहा कि देश में कहीं भी कोई डिटेंशन सेंटर है यह नहीं इसका जवाम मैं दे चुका हूँ आप लोग अकबार वाले हैं आप लोगों को बढ़िया से महलूम है डिटेंशन सेंटर अलरडी रन कर रहा है असाम के अंदर तीन जगों पर और डिटेंशन कैम्प के लिए करोर रुपए के जो है वो बजट दे दिया गया है जमीन अलोट हो गई है वहां बन रहा है बढ दल जाएगा वहां की इतनी बधाली हो जाएगी वहां पर कि स्वास्त और किसी चीज का कुछ रहेगा नहीं और वो कंसेंटरेशन कैम्प में तियार हो जाएगा मरने के लिए बाद्ध हो जाएगा आदमी दसमा जूट सीए विरोधी परदशन कारियों खिलाफ कोई बल प्रियोग नहीं किया गया है दिल्ली या उत्तर प्रदेश में अन्य भाजपा साशित राजियों में भी जहां बड़े-बड़े प्यमाने के विरोध हुए पुलिस ने किसी पर गोली नहीं चलाई है बात सह कि हां गोली चली है डिफेंस में चलाई थी तो यह आप कितने पर जूट बोलिएगा इसको किस तरह से कीजिएगा आज भी तो गोली चली है आज महत्मा गांदी जो इतने बड़े शहीद है उनके शहादत दिवस की दिन आपने गोली चला दी जामिया के सामने में और स्ट जुआ ही नहीं किसी कुछ होई नहीं रहा है जोगी सरकार किस तरह का आतंक पैदा करके बैठी होई है आप जान बढ़ियां तरीके से सब लोग जानते हैं इसका भी प्रमान मिल चुका है कि पुलिस ने तो और फोड किया है पुलिस संपती का वहां पर नुक्सान पहुच है इतनी बातें जूट बातें जो हैं इसके बारे में आपको बता रहा हैं यह हैं मोदी सरकार के दस जूट नामक पुस्तिका के जो हैं मुख्य पुएंट और यह जो पुस्तिका है दो भासाओं में हैं दो प्रमुक भासाओं में हैं हिंदी में हैं और इंग्लिस में हैं इन बातों से आप कितने सम्मत हैं और इन में क्या कहना चाहते हैं आप हमारे चैनल के इस पोस्ट के कमिन बॉक्स में अपनी बाते कह सकते हैं और इसको जादा से जादा आप चाहें तो सेर भी कर सकते हैं आप देखते रहिए लोकल ख़बर